अगला टॉपिक यूज ओफ डॉंट इसको समझेंगे यूज ओफ डॉंट तो चलिए शुरू करते हैं हमारा फर्स्ट सेंटेंस है डॉंट बी सेड आपको पता है इसमें जो बी होता है उसका मतलब होता है होना तो उसका मतलब क्या है होना और सैड मतलब होता है दुखी तो डॉंट बी सैड इसका मतलब क्या है दुखी मत हो क्या मतलब होगा इसका दुखी मत हो कोई वैक्ति जब दुखी होता है उसको कोई परिशानी होती है तो हम उससे यही तो बोलते हैं चाहिए हम हिंदी में बोले दुखी मत हो और we can say in English don't be sad अगला है don't be afraid afraid का मतलब होता है डरना ठीक है तो don't be afraid डरो मत be afraid मतलब डरो मत don't be afraid डरो मत don't be nervous don't be nervous nervous का मतलब होता है घबराना तो घबराओ मत घबराओ अगला है don't be foolish foolish मतलब होता है मूर्ख तो मूर्ख मत हो या फिर मूर्ख मत बनू don't be foolish कोई बेवकुफी भरी बाते करता है तो हम उसे यही तो बोलते हैं don't be foolish the next one is don't be greedy greedy मतलब होता है लालची तो लालची मत हो या फिर लालची मत बनू कोई व्यक्ति होता है जो तो different types की dishes को देखकर उसको ये लाला चाहता है कि मैं सारी dishes को खालू हूँ या फिर कोई व्यक्ति होता है जो चाहता है उसको हर चीज मिल जाए तो हम यही बोलते हैं कि लालची मत बनो अगला है don't be relaxed इसका मतलब क्या होता है don't be relaxed मतलब आराम मत करो या फिर आराम से पेश मत आओ अगला है don't be panic panic मतलब भी होता है किसी चीज से घबरा जाना जैसे कि एकदम से आपने कहीं पर बहुत सारा शोर सुन लिया बहुत सारी आवादे सुन ली तो कुछ लोग होते हैं जो इससे घबरा जाता है पंक्चर हो जाता है चलते हुए कार को तो क्या होता है हम लोग घबरा जाते हैं तो यहाँ पर कहा जाता है don't be panic everything all will be all right okay the next one is don't be serious serious मतलब होता है गंभीर तो गंभीर मत भी be funny मतलब किसी बात को इतना मत सोचो कि आप उससे परिशान हो जाएं अगला है don't be rude rude मतलब होता है अशिष्ट मतलब don't be rude का मतलब है अशिष्ट मत हो मतलब बहुती पत्तमीजी से किसी से बात मत करो the next one is jealous jealous मतलब होते हैं जलना किसी को देख कर किसी दूसरे के हमारे पास अच्छे चीजरी रहर है अच्छे एच्छी खाना है कप्र हैं बहुत सव Bee गाड़ी है मोबायल है आजकल सब चीज आ नहीं है तो किसी दें उसकी कर कर अंदर जलन की भावना आती है तो हम यह कहते हैं don't be jealous and the last one is don't be careless careless का मतलब आप लोगों को पता ही है लापर वहां very good तो फिर लापर वहां मत हो okay these are the words or I can say sentences don't be तो चलिए आज के लिए बस इतना ही good bye